मूवी के स्टार्ट में हम दो सोल्जर्स को प्लेन में देखते हैं मगर तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा दुफार आ जाता है और इनका प्लेन लाइटनिंग से टक्रा जाता है ये सब देखकर वो दोनों सोल्जर्स पैराशूट को पहनते हैं और नीचे कुछ जाते हैं अब वो दोनों एक आइलन पर आ गए थे और इन दोनों सोल्जर्स को पता चलता है कि कुछ कभीले वालों ने इनको खेल लिया है ये कभीले के लोग इनको अपने साथ ले जाते हैं कभीले की दो लड़किया आती हैं और इन दोनों सोल्जर्स को अपने साथ ले जाती हैं। फिर ये लड़कियां इन दोनों सोल्जर्स को एक कुफा में ले आती हैं। वो लड़कियां इनको यहीं पर अकेला छोड़कर खुद चली जाती हैं। तब ही एक सोल्जर के उपर एक बग आकर गिरता है। ये सूलजर उस बग को मार देता है, मगर अब बग बहुत सदा तादात में इनकी तरफ आने लगे थे, ये दोनों इनको मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा करपाना इनकी लिए बहुत सदा मुश्किल था, ये दोनों बाहर आजाते हैं और पत्थरों से दरफासे को बंद कर देते हैं, मगर वो बग अब सुराखों से भी अंदर आने लगे थे, ये दोनों एक राट का इस्तमाल करते हैं और एक चटान पर चड़ने की कोशिश करते हैं, एक सोलजर तो चटान पर चड़ जाता है मगर दूसरा सोलजर नीचे गिर जाता है जो सोलजर नीचे गिरता है उस पर बग्स अब अटेक करने वाले थे इस सोलजर का दूसरा साथी इसको उपर खैच लेता है ये दोनों सोलजर जब बच जाते हैं बक्स चट्टान पर भी चड़ रहे थे एक सोलजर एक चखा पर लटक जाता है जो रसी पर लटक रहा था वो सोलजर अपने दूसरे साथी को भी बचाने की कोशिश कर रहा था मगर वो बक्स अभी भी इनके पीछे थे तब ही एक सोलजर नीचे गिर जाता है और बक्स उसको मार देते है लेकिन इसी वक्त यहां पर एक और मॉनस्टर आ जाता है और वो मॉनस्टर दूसरे सोलजर को भी मार देता है इसके बाद इस मूवी में हमें 70 साल बाद का टाइम दिखाया जाता है जो अपनी एडवेंचरस मूवी को शूट करने के लिए इसी जगां पर राय हुए थे इस पूरी टीम ने ब्लास्ट वाले सीन को शूट करना था लेकिन अब इनकी मूवी का जो डाइरेक्टर था वो सब चीजों को रियल दिखाना चाहता था वो अब ब्लास्ट करने का प्लैन बनाता है और पासी वाली पहाड़े पर एक ब्लास्ट करवाते हैं ये सब देखकर डाइरेक्टर तो बहुत ज़्यदा खुश हो जाता है क्यूंकि वो ऐसा ही सीन चाहता था मगर तभी काव को ऐसा फिल होता है कि यहाँ पर कुछ गरबर है और जब वो उस माउंटन को देखता है जिस पर इन लोगों ने प्लास्ट किया था वो माउंटन पूरी तरह से गिर जाता है ये देखकर सब लोग चुपने लगते हैं और अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भाग चाते है कुछ दिर बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और सभी लोग सेफ होते है इनकी टीम में से एक लड़का फ्रेश होने के लिए चाता है तब ही उस लड़के के पीछे एक बहुत बड़ा मॉंस्टर होता है वो लड़का अब उस मॉंस्टर से बच कर भाग रहा था और वो अपने लोगों के पास आ रहा था तैसे ही इस मॉंस्टर को दूसरे लोग देखते हैं तो उनकी हालत भी बहुत ज़्यदा खराब हो जाती है और सब लोग यहां से भाग चाते हैं वो मॉंस्टर वहां पर आकर बहुत सारे लोगों को मार देता है वो इसके बाद वहां पर एक लड़की पर भी अटेक करने की कोशिश करता है मगर वो लड़की इस बड़े से मॉंस्टर से खुद को बच्छा लेती है इनकी मुवी की हिरोईन जिसका नाम कोईयो था उसका पाओ वायर में भस जाता है जिसकी वचा से मॉंस्टर अब उसके पास आ रहा था कोईयो वहाँ पर अपने बास और दूसरे लड़के से हल्प मांगती है लेकिन वो दोनों इतने ज़दा सेल्फिश थे वो वहाँ से भाग चाते है तब ही वहाँ पर कोईयो की फ्रेंड आ जाती है जो उसकी हल्प कर रही थी मगर वो मॉंस्टर अब उस पर भी अटेक करने की कोशिश करता है काउ वहाँ पर आकर उन दोनों को बचा लेता है मगर वो मॉंस्टर कोईयो की फ्रेंड को मार देता है अब ये दोनों एक जगा पर छुप जाते है जिससे इन दोनों की जान बच जाती है वो म Juice भी वहां से चला जाता है ये उस चगापर आजाते हैं जहां पर इनके टीम के बागी मेंबर्स भी थे ये लोग वहां से आगे बढ़ते हैं इनको एक कौफा नजर आती है ये लोग इस कौफा के अंदर जाते हैं और ये वो ही कुफा थी जो हमें मूवी के स्टार्ट में दिखाई गई थी इसी बीच वो मॉंस्टर भी इनके पास से गुजरता है मगर वो मॉंस्टर इनको नहीं देख पाता और वहां से चरा जाता है ये लोग उस कुफा में आगे वड़ते हैं तभी एक लड़के के पाओं के नीचे एक बग आ जाता है ये देखते ही देखते वहां पर बहुत सारे बग्स आ जाते हैं और उस लड़के पर अटेक कर देते हैं मगर वो लड़का नीचे गिर जाता है और ये सबी बग्स उसकी सारी स्किन खा जाते हैं ये देखकर सब लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और यहाँ से भागने लगते हैं काउ वहाँ पर आग चलाता है और उन बक्स को पीछे करने की कोशिश करता है सभी लोग वहाँ से भाग रहे थे वो बक्स इनको आगे से भी खेर लेते हैं और ये लोग भस कर थे और इस बचा से इनके बहुत सारे लोगों की तैथ हो जाती है अब बक्स वहाँ पर आग से डर रहे थे इसलिए काउ का दूसरा फ्रेंट भी आग चला लेता है और बक्स को आगे आने से रोक रहा था इनका बॉस बहुत सैदा सल्फिश था उसके साथ जो दूसरा लड़का था वो उसको बक्स के आगे गिरा देता है और उस पर से चड़ कर दूसरी साइट पर आ जाता है ये लोग सब ही अपने कप्ड़े जमा करते हैं और उनमें आग लगाते हैं उस आग की वज़ा से बक्के बीच में एक रास्ता बन जाता है और ये सब ही लोग अप उस कुफा से बाहर आ जाते हैं ये लोग एक जगा पर आ जाते हैं जहां पर इनके चारो साइड्स पर कुछ पत्थर खड़े थे असल में ये वो ही जगा थी जहां पर कबीले वाले रहा करते थे जो हमें मुवी के स्टार्ट में दिखाया गया था अब इनको वहां पर एक पत्थर पर बनी हुई पेंटिंग भी नजर आती है जिसमें मौनस्टर साब से लड़ रहा था अब इन्हें ये पता चल चुका था कि उस बड़े से मौनस्टर के इलावा यहां पर एक बहुत बड़ा स्नेक भी है ये लोग ये प्लैन करते हैं कि राट से पहले वो इस जगा से निकल जाएंगे दूसरी तरफ अंकल जू और उनके साथ जो लोग थे वो कहीं पर भस कए थे अब इन लोगों की एक जगा पर नजर पड़ती है जहां पर बहुत सारे अंडे थे अंकल जू उन अंडों को देखकर ये समझ गए थे कि उनका यहां पर रुपना ठीक नहीं है सबी लोग वहां से फौरण चले जाते हैं कुछ टाइम के बाद ये लोग भी कैमपीन वाली जगा पर आ जाते हैं जो डारेक्टर था वो अपने साथ एक अंडा ले आया था अंकल जू इस बात पर गुसा करते हैं उनको पता था कि ये चीज़ उनको बहुत बड़े खत्रे में डाल सकती है अगले सुबा हम देखते हैं कि इने के टीम का एक लड़का फ्रेश होने के लिए जंगल में जाता है तब ही उसके सामने बहुत बड़ा एनाकॉंडा आ जाता है और वो एनाकॉंडा स्नेक एक ही बल में उस लड़के को खा जाता है इसको देखकर सब लोग छुपने की कोशिश करते हैं और अपनी जान बचा रहे थे ये एनाकॉंडा बहुत ही बुरे तरीके से सब पर अटेक कर रहा था इसे पीच वो क्वायो पर भी अटेक करने की कोशिश करता है मगर काउंडा उसको बचा लेता है तब ही वो एनाकॉंडा उस डायरेक्टर को खेर लेता है जो उसका अंडा लाया था जब वो उस डायरेक्टर के हाथ में अपना अंडा देखता है तो उस एनाकॉंडा को बहुत ज़्यादा गुसा आता है वो एनाकॉंडा एक ही पल में उस धारेक्टर को खा जाता है काउ पीचे से आता है और उस एनाकॉंडा पर हमला कर देता है उस एनाकॉंडा को गुसा जाता है और वो भी अब काउ पर अटेक करता है मगर तबी वहाँ पर काउ का फ्रेंड एक नोकीली चीज से उस एनाकॉंडा पर अटेक करता है वो स्नेक एक लड़की पर अटेक करने की कोशिश करता है उस लड़की को दूर फैंक देता है जिसकी वच्छा से कोई रूंकिली चीज उस लड़की के पेट के आर पार हो जाती है ये देखकर काव एनाकॉंडा पर एक स्टोयन फैटता है जिसकी वच्छा से एनाकॉंडा कोई देर के लिए इंचड हो जाता है अब इस जिसका फाइदा उठा कर ये सबी लोग अपनी चान बचा कर भाग जाते हैं इनका बॉस जो अपनी चान बचा कर भाग गया था उस जगा पर पहुँच आते हैं जहां पर उसी मॉंस्टर और एनाकॉंडा की लड़ते हुए पेंटिंग बनी हुई थी दूसरे तरफ हम देखते हैं कि कौयो और अंकल जू फाग रहे थे और उनके पीछे एनाकॉंडा अभी भी लगा हुआ था तब ही वहां पर वो ही बड़ा मॉंस्टर भी आ जाता है और अब एनाकॉंडा और उसके दर्मियान में फाइट होती है मगर वो मॉंस्टर अनाकॉंडा से बहुत सदा पावरफुल था अनाकॉंडा की गर्दन अपने मुँ में दबोच लेता है और उसको मार देता है तब ही वहां पर जो इंचर लड़की काउ के साथ थी वो उसको कहती है कि वो नहीं बच पाईगी वो उन सब को यहां से भागने का कहती है और अब खुद को उस मॉंस्टर के सामने सेक्रिफाइस कर देती है ये तीनों अब आगे जब बढ़ रहे थे तो वही पर अंकल जो चो चल चल कर बहुत सदा थक चुके थे उनकी अब बहुत ज़दा तब्यत खराब हो जाती है और वही पर उनकी देथ हो जाती है ये देखकर काउ बहुत ज़दा तुकी हो जाता है और उनकी टेड बोडी को अब एक जगा पर दफना देता है और इसके बाद काउ एक्स्प्लोजिव बनाना शुरू कर देता है वो ये समझ चुका था कि कबीले वाले लोगों को ब्लू बैरिस खिलाते थे जिस वचा से वो एनाकॉंडा और उस मॉंस्टर को अट्रेक्ट करते थे जिस वचा से उन दोनों में फाइट होती थी और क्वायो को अकेला छोड़ कर बैरिस धूडने के लिए चला जाता है तब है वहाँ पर उनका बास और उसके साथ जो लड़का था वो वहाँ पर आ जाते हैं वो क्वायो को बेहोश कर देते हैं अखली सुभा उन्होंने बहुत सारे लोगों को भांदा हुआ था तब ही इनका बास ये फिल करता है कि इनके आस पास कोई है मगर अच्छानक ही काउ अपने बास पर अटेक कर देता है और जिसके बाद वो वहाँ पर सभी लोगों को उससे फ्री करवा लेता है बास कौय उपर गन को पौइट कर लेता है काउ बहुत ही असानी से अपने बास से गन चीन लेता है मगर वो अपने बास को नहीं मारता इनका बास हृर्ण को बार बार बचा रहा था वो मॉनस्टर को यहाँ पर आने के लिए अट्रैक्ट कर रहा था मगर अब जैसे ही वो मॉंस्टर वहाँ पर आता है तो वो सबसे पहले इसी बॉस को खा जाता है बाकि लोग किनारे पर पहुँच गए थे वहाँ पर एक बोट फसी हुई थी काओ अब उस लड़की से कहता है कि तुम्हें भी इन सब लोगों के साथ जाना होगा और वो खुद यहीं पर रुकेगा उस मॉंस्टर मेगलीनिया को मारने के लिए और उसको एक्सप्लोजिव को ब्लास्ट करना होगा ताकि एनाकॉंडा यहां पर आकर उस मॉंस्टर को रोक सके और अब वो अकेला ही ट्रैप सेट करने के लिए चला जाता है मगर तभी वो बड़ा मॉंस्टर इनकी तरफ आने लगता है कौयो उस मॉंस्टर को डिस्ट्रैट करने के कोशिश करती है मगर वो मॉंस्टर इस पर अटेक करने वाला था वो गन से मॉनस्टर को शूट करने की भी कोशिश करती है मागर वो मॉनस्टर उसी को मारने वाला था तब ही उसका एक फ्रेंड उसको बचा लेता है और खुद को सेक्रिफाइस कर देता है और अब बैरीज एक्स्प्लोसिफ ब्लास्ट हो जाते हैं उन बैरीज की स्मेल की वज़ा से बहुत सारे स्नेक्स अब आने लगते हैं अब बहुत सारे स्नेक्स आकर उस मॉनस्टर पर चड़ जाते हैं और उस मॉनस्टर को बुरी तरह इंचिट कर देते हैं और मार देते हैं तब ही काउ भी यहाँ पर आ जाता है और सब लोग अब बोट में बैट कर वहाँ से चले जाते हैं ये मूवी यही पर एंड हो जाती है